तो क्या हाल चाल, सत श्री अकाल, मैं हूं neon man एंड गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं samay raina के बारे में। तो samay raina ये चीज को देखकर थोड़ा सरप्राइज हो गए। जहां गाइस बेसिकली कल ranveer allahbadia के चैनल में rohit shetty एंड ajay devgn का एक पॉडकास्ट आया था एंड ऑफ कोर्स वो नॉर्मल फिल्म इंडस्ट्री वगैरह के बारे में तो बात किए ही, but they also talked about India's got latent. Yes, ranveer allahbadia ये टॉपिक उठाया कि क्या आप India's got latent show के बारे में जानते हो, आपने कुछ देखा है? तब उन दोनों की तरफ से क्या रिस्पॉन्स आया आप खुद देख लीजिए।
India's got latent देखते हो? एक नया शो है यूट्यूब पर।
हाँ।
My friend है samay raina, I highly recommend you all check it out. वहाँ बहुत ऑफेंसिव ह्यूमर डाला है, hyper offensive.
अच्छा।
Every person in the country is watching that show, including adults, छुप छुप के।
या
I like the way he speaks. एक समय का एक स्टाइल है, मैंने जो उसके पोर्शंस देखे हैं, समय, समय का एक स्टाइल है बात करने का, जिसे हम डायलॉग डिलीवरी कहते हैं ना, he has a peculiar way of speaking.
samay raina, हाँ हाँ, Perfect timing.
हाँ।
समय भाई को कास्ट करोगे rohit shetty sir?
<laughs> But I like that guy. उसमें एक सेंस ऑफ कॉमेडी भी है और एक तरीका है बात करने का।
सर आज सिंगल मॉल्ट पीते हुए INDIA
मैं देखूंगा, बिल्कुल देखूंगा।
ओके।
ऑफ कोर्स samay raina को ये क्लिप देखकर बहुत अच्छा लगा एंड वो इसको अपने स्टोरी में रीशेयर करते हुए लिखे, ओ my god this is so sweet, I just woke up to this reel, thank you rohit shetty ji and ranveer allahbadia. तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं MrBeast के बारे में। तो MrBeast, ksi and logan paul INDIA आ गए हैं। यस गाइस, मैंने आप लोगों को बताया था कि मुंबई में इनका आज एक लॉन्च इवेंट होने वाला है, प्राइम एंड फीस्टेबल सब कुछ लॉन्च होने वाला है INDIA में। तो उसी के लिए जब MrBeast INDIA है तब उनको कैसा रिस्पॉन्स मिला आप खुद देख लीजिए।
Oh, this is crazy. INDIA, you guys rock. How's it going? Hey.
But yes, एक पर्सन मिसिंग थे इस इवेंट से एंड वो थे Speed, वो भी आने वाले थे। तो ऑफ कोर्स कुछ फैंस को थोड़ा डिसअपॉइंटिंग लगा, तो वो अपने इंडियन फैंस को सॉरी बोलते हुए ये कहे, INDIA I am not going to be able to make it this weekend with Prime, but मैं एक बहुत ही स्पेशल चीज प्लान करके रखा हूं when I come back. I love you and I am sorry but I will see you soon, I promise. तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले रजत दलाल एंड एलिस के बारे में। तो रजत दलाल एंड एलिस वाले सिचुएशन के ऊपर rohit shetty भी अपना रिएक्शन दिए। यस गाइस, कल मैंने आप लोगों को डिटेल्ड वे में बताया था कि बिग बॉस में क्या हुआ था। बेसिकली एक टास्क के दौरान एलिस रजत दलाल के खिलाफ वुमेन कार्ड को यूज की थी बहुत गलत तरीके से, जिसकी वजह से उनको काफी ज्यादा हेट भी मिला। बट वीकेंड का वार एपिसोड में आकर rohit shetty भी उनको स्लैम करते हुए समझाया कि वो जो वुमेन कार्ड यूज की थी, she cross the line just एक टास्क के लिए। उन्होंने एलिस को बोला कि ये कार्ड को यूज मत करना, आप बहुत गलत दिख रहे हो और ये सब बहुत सीरियस चीज होता है यार। Anyways, talking about rohit shetty, तो उनकी मूवी सिंघम अगेन के लिए एक्टर्स को कितना पे किया गया था, इससे रिलेटेड एक रिपोर्ट आया है। Yes guys, according to this report बताया जा रहा है कि ऑफ कोर्स Ajay Devgn को सबसे ज्यादा फीस मिला था 35 करोड़ रुपीस। उसके बाद Akshay Kumar was reportedly paid 20 crore, Kareena Kapoor and Ranveer Singh को मिले थे 10 करोड़, then Deepika Padukone and Arjun Kapoor को मिले थे 6 करोड़ एंड टाइगर श्रॉफ को 3 करोड़। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले प्रभास एंड डॉन ली के बारे में। तो गाइस, प्रभास के फैंस ये चीज को देखकर बहुत ज्यादा हाइप्ड अप हो गए। बेसिकली आप popular Korean American actor Don Lee को जानते होंगे, बहुत ही बड़े बड़े मूवीज में ये काम किए हुए हैं। वेल अचानक से फैंस उनको एंड प्रभास को लिंक क्यों करने लगे? वेल ये सब कुछ स्टार्ट हुआ डॉन ली के एक इंस्टाग्राम स्टोरी से, जहां पर वो प्रभास के सलार 2 का पोस्टर को शेयर करते हुए थम्स अप इमोजी डाले। बस यही एक स्टोरी काफी था यार। एंड इसके बाद फैंस पूरा हाइप्ड अप हो गए। लोग स्पेकुलेट करने लगे कि क्या ये सलार 2 में अपना अपीयरेंस देने वाले हैं या वो प्रभास के अपकमिंग मूवी स्पिरिट में काम करने वाले हैं। अभी तक कुछ ऑफिशियल अनाउंसमेंट तो नहीं आया यार, बट फैंस बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हो गए। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं हार्दिक पांड्या एंड नताशा स्टैंकोविच के बारे में। तो डिवोर्स के बाद नताशा से रिलेटेड एक रूमर फैल रहा था एंड उस पर वो अपना रिएक्शन दी। जहां गाइस उनके फैमिली से रिलेटेड कुछ ऐसे रिपोर्ट्स आ रहे थे कि आफ्टर the divorce Natasha वापस सर्बिया मूव बैक करने वाली है अपने बच्चे के साथ, बट इसको वो कंप्लीटली डिनाई करते हुए कही कि मैं वापस कैसे जा सकती हूँ, मेरा एक बच्चा है, वो यहाँ मुंबई में पढ़ाई करता है अपना। Hardik and I have a child and at the end of the day वो चाइल्ड हमेशा हमको एक फैमिली बनाकर रखेगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले एक एआई पेंटिंग के बारे में जिसको वन मिलियन डॉलर्स में खरीदा गया। लिटरली गाइस वर्ल्ड का फर्स्ट आर्टवर्क पेंट किया गया बाय ह्यूमनॉइड एंड वो वन मिलियन डॉलर्स में सेल हुआ एट एन ऑक्शन। बेसिकली ये पेंटिंग एक पोर्ट्रेट था of the English mathematician Alan Turing and ये आर्टवर्क 1.08 मिलियन डॉलर्स में बिका एंड इसको बनाया गया था एआई डा से, who is the world's first ultra realistic robot artist. भाई सही में यार लोग सोचते थे कि एआई आर्टिस्ट को रिप्लेस कर पाएगा कि नहीं इन द फ्यूचर, बट ये चीज भाई बहुत बड़ा एग्जाम्पल सेट कर देगा। And while we on this topic, तो एक जापानीज मैन अपने एनिमे कैरेक्टर के साथ वेडिंग एनिवर्सरी मनाए। लिटरली गाइस ये 41 ईयर ओल्ड पर्सन अपने आप को fictosexual क्लेम करते हैं एंड वो अपने एनिमे वाइफ के साथ 6th wedding anniversary मनाए। वो अपने इंस्टाग्राम में पूरा फोटो वगैरह शेयर किए थे केक वगैरह के साथ एंड नीचे कैप्शन में लिखे थे today is our wedding anniversary, it's been 6 years, I hope that both of you will continue to get along. Anyways चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले एक छोटे से गलत फहमी के बारे में जिसके वजह से बहुत बड़ा डैमेज हो गया। जहां गाइस लिटरली एक वर्ड की वजह से बहुत बड़ा कांड हो गया एंड वो वर्ड है ओके। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि भाई ओके वर्ड से क्या दिक्कत हो गया, तो चलिए मैं आप लोगों को बताता हूं। बेसिकली एक स्टेशन मास्टर जब अपने वाइफ के साथ फोन कॉल में थे एंड वो ओके बोले तो एक कलीग उनके ओके को मिस इंटरप्रेट कर लिए एंड एक रेस्ट्रिक्टेड एरिया में ट्रेन को लेकर चल गए, जिसके वजह से इंडियन रेलवेज का 3 करोड़ का लॉस हो गया। गेस what, इसके बाद वो स्टेशन मास्टर को सस्पेंड कर दिया गया एंड उनका मैरिज भी उसके बाद खराब होने लगा and eventually got a divorce. तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले एक आदमी के शॉकिंग वायरल वीडियो के बारे में। तो गाइस एक पर्सन इंस्टाग्राम में पब्लिकली एक वीडियो को पोस्ट कर दिए थे जहां पर वो मस्क्यूटो रेपेलेंट को पीने लगे थे just after his breakup. Yes guys वो बहुत ही हार्मफुल चीज कर रहे थे वो खुद के साथ एंड इसका वीडियो जब उन्होंने पोस्ट किया तब पुलिस को अलर्ट किया गया इस चीज के बारे में कि देखो ये पर्सन क्या कर रहा है। And at around 3:30 AM at the night police उनके घर में आए, उनके दरवाजा को तोड़कर अंदर घुसे एंड उनको रेस्क्यू कर कर हॉस्पिटल ले गए, जिसके वजह से भाई उनका जान बच गया। तो यहाँ तो चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल समुद्री लुटेरा ने कंप्लीट कर चुके हैं 100 के सब्सक्राइबर्स, then फिल्मी गिरी ने कंप्लीट कर चुके हैं 500 के subscribers and finally एंड्रो बी ने कंप्लीट कर चुके हैं 5 million subscribers. So many many congratulations to all of them. तो चलिए अब एक इंटरनेशनल स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले हैं kai Cenat and Elon Musk के बारे में। यस गाइस, आज वो अपने ट्विटर में ये पोस्ट डाले, हे इलॉन, मेरे को ऐसा फर्स्ट स्ट्रीमर बनना है जो कि स्पेस में जाकर स्ट्रीम करते हुए यो चैट बोलेगा। I believe you are the only person जो कि मेरे को ये गोल अचीव करने में हेल्प कर सकता है। Let's make history at the rate Elon Musk and SpaceX. भाई क्या ही भयंकर रिक्वेस्ट है यार उनका। But anyways, talking about streamers, तो एक स्ट्रीमर लाइन को क्रॉस कर दिया एंड कंपनी उनके खिलाफ बहुत ही बड़ा लीगल एक्शन ले लिए। यस गाइस, एलिजेडली एक streamer pirated Nintendo Switch content को स्ट्रीम कर रहे थे एंड इसके वजह से निंटेंडो उनके खिलाफ एक लॉ सूट फाइल कर दिए। अकॉर्डिंग टू this law suit, ये स्ट्रीमर के खिलाफ एलिगेशन लगाया गया है कि निंटेंडो उनको बहुत सारे take down notices, cease and desist orders भेजे थे, बट वो बार बार उस चीज को इग्नोर कर रहे थे। इनफैक्ट ये स्ट्रीमर का जब एक चैनल टेक डाउन करा दिया जाता था तब वो डिफरेंट प्लेटफॉर्म में जाकर डिफरेंट अकाउंट बनाकर फिर से ये सेम हरकत स्टार्ट कर देते थे। एंड रिपोर्टेडली एक जगह तो वो निंटेंडो को चैलेंज करते हुए बोल दिए थे, you can try to stop me but I will keep going. तो फाइनली निंटेंडो ने डिसाइड किया कि भाई अब तो लीगल एक्शन लेना ही होगा एंड वो 7.5 million dollars in damages seek कर रहे हैं वो स्ट्रीमर से। सो या तो चलो दोस्तों, आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। news सबमिशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप कुछ news भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स भी मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। सो ऐसे सपोर्ट करते रहना, मिलते नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.